साथियों कुछ दिनों पहले मेरी मुलाकात मेरे मित्र और केनिया के पूर्व प्रधानमंत्री राहिरा उर्रेंगाजी से हुई थी ये मुलाकात दिल्चस्प तो थी ही लेकिन बहुत भावुख थी हम बहुत अच्छे मित्र रहें तो खुल करके काफी बाते भी कर लेते हैं जब हम दोनों बाते कर रहे थे तो ओडिंगाजी ने अपनी पीटिया के बारे में बताया उनकी बेटी रोज मेरी को ब्रेन ट्यूमर हो गया था और जिवज़े से उन्हें अपनी पीटिया की सर्जरी करानी पड़ी थी लेकिन उसका एक दुष्प्रणाम ये हुआ कि रोज मेरी की आँखों की रोशनी करीब करीब चली गई दिखाई देना ही मंद हो गया अब आप कलप्रणा कर सकते हैं उस बेटी का क्या लुआ होगा और एक पिता की स्थितिका भी अमंदाज लगा सकते हैं उनकी भावनाओं को समझ सकते हैं उन्होंने दुनिया भर के अस्पतालों में कोई भी दुनिया का बड़ा देश ऐसा नहीं होगा कि जहां उन्होंने बेटी के इलाज के लिए भरपूर कोशिश लगी हो दुनिया के बड़े-बड़े देश च्छान मारे हैं लेकिन कोई सफलता नहीं मिली और एक प्रकार से सारी आशाई छोड़ दी पूरे घर में एक नराशा का बातरौन बन गया इतने में किसे ने उनको भारत में आयुरवेद के इलाज के लिए आने के लिए सुझाव दिया अब वो बहुत कुछ कर चुके थे ठक भी चुके थे फिर भी उनको लगा कि चलो भई एक बाद ट्राय करें क्या होता है वे भारत आए के रला के एक आयुरवेदिक अस्पता आज का असर ये हुआ कि रोज मेरी की आँखों की रोशनी कापी हद तक वापस लोट आई अब कल्पना कर सकते हैं कि जैसे एक नया जीवन मिल गया और रोशनी तो रोजमरी के जीवन में आई लेकिन पुरे परिवार में एक नई रोशनी नई जिंदगी आ गई और ओडि जिंगा जी इतने भावोग होकर के बात मिझे पता रहे थे कि उनकी इच्छा है कि भारत की जो आईरुवेद का विज्ञान है वो केनिया में ले जाएं जिस प्रकार के प्लांट्स इसमें काम आते हैं उन प्लांट की खेती करेंगे और इसका लाब अधिक लोगों को मिले इसके लिए वो पुरा प्रयास करेंगे मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि हमारी धरती और परंपरा से किसी के जीवन से इतना बड़ा कश्ट दूर हुआ और ये सुन करके आपको भी खुशी होगी कौन भारतवासी होगा जिसको इसका गर्वन हो हम सभी जानते हैं कि ओडिंगा जी ही नहीं बलकि दुनिया के लाखो लोग आईरुवेद से ऐसे ही लाब उठा रहे हैं ब्रिटेन के प्रिंस चार्ट भी आईरुवेद के बहुत बड़े प्रसंसों को में से एक हैं जब भी मेरी उनसे मिलाकात होती हैं वो आईरुवेद का जिक्र जुरू कर हैं उन्हें भारत के कई आईरुवेदिक समस्ताओं की जानकारी भी है साथ क्यों पिछले साथ वर्षों में देश में आईरुवेद के प्रचार प्रसार पर बहुत ध्यान दिया गया है आयुश मंत्राले के गठन से चिकित्सा और स्वास्थ से जुड़े हमारे पारंपा तरीकों को लोग प्रिये बनाने के संकर्प को और मजबूती मिली हैं मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि पिछले कुछ समय में आयुवेद के क्षेत्र में भी कई नए स्टार्ट अप सामने आये हैं इसी महने के शुरुवात में आयू स्टार्ट अप चलेंज शुरू उन्हें सपोर्ट करना है इक शेत्र में काम कर रहे हैं युवाओं से मेरा आगर है कि वे इस चलेंज में जुरूर हिस्सा लें